चोर को कहीं पुलिस पर भरोसा करते हुए देखे हो तो एक उदाहरण बता दीजिए कि चुनाव में कहीं राजद के लोग टिके हुए नहीं हैं, खड़े नहीं दिख रहे हैं। कुछ सलाह देते हैं कि आप आराम करिए, अब अब राजनीति राजनीति मत खेलिए आप। तो तेजस्वी जी के दबाव में बिहार आए और उनके लाश पर तेजस्वी जी राजनीति करने का अंतिम प्रयास किए, हमको इस बात का दुख है कहीं ना।
नमस्कार, आप देख रहे हैं Live Cities, मैं हूं आपके साथ शिवम। बिहार विधानसभा के दो सीटों पर उपचुनाव है, ऐसे में कल दोनों स्थानों पर वोटिंग होनी है। उससे पहले नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव ने आज बिहार सरकार पर कई संगीन आरोप लगाए हैं और साफ तौर पे कहा है कि मुझे बिहार सरकार के पुलिस पर भरोसा नहीं है। इस वक्त हमारे साथ बिहार सरकार के मंत्री जीवेश कुमार हैं। सर, तेजस्वी यादव ने कई आरोप लगाए हैं और कहा है कि मुझे बिहार सरकार के पुलिस पर भी भरोसा नहीं है, केंद्रीय सुरक्षा बल के पुलिस से ही चुनाव हो।
अच्छा, एक चीज बताइए, आप तो राज्य में बहुत जगह घूमते हैं, चोर को कहीं पुलिस पर भरोसा करते हुए देखे हो तो एक उदाहरण बता दीजिए आप बिहार में। जो खुद उस रास्ते पर चलने वाले लोग हैं उनको भरोसा नहीं। बिहार की पुलिस शानदार जानदार काम कर रही है। आप तो घूम कर आए हैं कुशेश्वर स्थान, सभी प्रकार से सक्षम है। और हम चूंकि उनको अब ये बात लग गया, जब ज़मीनी हकीकत से जब वो रूबरू हो गए कि चुनाव में कहीं राजद के लोग टिके हुए नहीं हैं, खड़े नहीं दिख रहे हैं, तो अब गाल बजा रहे हैं, कुछ का कुछ बोल रहे हैं। अगर भरोसा नहीं है तो पहले ये बात बताए होते। तो है क्या कि जो चोर हैं, जो इस प्रकार के लोग हैं, उनको कहीं ना कहीं पुलिस से तो घबराहट होगी और यही वजह है उनके घबराहट का कि ज़मीन पर कहीं वो दिख नहीं रहा।
उनका कहना है कि सत्ता पक्ष के कई नेता जो हैं अभी भी दोनों स्थानों पर चुनाव प्रचार कर रहे हैं, लोगों के बीच पैसे बांट रहे हैं, साड़ी बांट रहे हैं और शराब की पार्टियां करवा रहे हैं। एक वीडियो भी उन्होंने जारी किया है।
और वो और वो कितना बड़ा कुकर्म किए हैं कि नेता जो हमारे नेता हैं, उप मुख्यमंत्री हैं बिहार के, भारतीय जनता पार्टी के लीडर हैं, और उनका फोटो छाप करके बंटवा दिए, अपना कोई एसोसिएशन बना के, अपना बना करके। ये कितना बड़ा आपराधिक काम उन लोग उन लोगों ने किया है। सवाल है कि अगर कोई ऐसा व्यक्ति उनको दिख रहा है जो चुनाव को प्रभावित कर रहा है, तो इसके लिए संवैधानिक प्रक्रिया में चुनाव आयोग है और चुनाव आयोग सक्षम संस्था है भारत के अंदर, बिहार के अंदर, उनको कंप्लेन करे, वो दूध का दूध पानी का पानी करेगा। हम लोग तो किसी प्रकार से चुनाव आयोग को या चुनावी प्रक्रिया को प्रभावित करने का काम नहीं करते हैं। हम भी चुनाव प्रचार में गए थे कुशेश्वर स्थान, चार बजे चार बजे चुनाव प्रचार खत्म हुआ था, तीन पच्चीस में हम लोग वहाँ से प्रचार करके निकल गए। तो ऐसा ये तो उनके पार्टी के लोग कर रहे हैं। मुझे मैं मैं आपको बता दूं, अभी दर्जनों लोग उनके वहाँ गांव स्तर पर बैठे हुए हैं कुशेश्वर स्थान में, एक एक पंचायत का बयाना बट्टा लेकर बैठे हुए हैं वहाँ। तो ये उनको न जा कर के बतावें।
हम लोग सुशासन वाले लोग हैं, हम लोग सबका साथ सबका विकास वाले लोग हैं। हम लोग किसी भी प्रकार से न्यायिक प्रक्रिया को कहीं बाधित नहीं करते हैं और न इसमें किसी प्रकार की रुचि रखते हैं।
एक सवाल है सर, उन्होंने कहा है कि हम चुप नहीं बैठेंगे, कल कहीं भी धांधली हुई, हेलीकॉप्टर अभी भी पटना में रखे हुए हैं, तुरंत उड़ जाएंगे।
वो कहाँ उड़ जाएंगे भाई, वो तो उड़ चुके हैं जनता के बीच से, अब कहीं हैं। ये दोनों जगह जाके जनता उनको उड़ा दी, जनता उनको साफ कर दी। जो ज़मीन पर तारापुर और कुशेश्वर स्थान की स्थिति है, मैं देख कर आया हूँ, कहीं राजद कंटेस्ट में नहीं है। वातावरण बनाने का प्रयास भी कर लिए और हम तो करें बीमार पिता को लाकर उनके लाश पर भी राजनीति करने का काम कर लिए, लेकिन बिहार की जनता मन बना चुकी है। बिहार की जनता एनडीए के विकास को देख रही है, बिहार की जनता एनडीए के द्वारा किए गए काम को देख रही है। लोगों का मन मिजाज एनडीए के पक्ष में बना हुआ है और आप देख लीजिएगा परिणाम, दोनों सीट एनडीए भारी मतों से जीतेगी, इसमें कहीं कोई किंतु और परंतु नहीं।
एक आखिरी सवाल है सर कि कुछ देर पहले राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव ने कहा है कि दोनों सीटों पर राजद के प्रत्याशी जीत हासिल कर रहे हैं और दो नवंबर के बाद हम बिहार में सरकार भी बनाएंगे।
अच्छा, वो, वो, वो मैथ गणितज्ञ हैं क्या? वो क्या है? हम तो उनको कहते हैं कि उनको सलाह देते हैं कि आप आराम करिए, अब अब राजनीति राजनीति मत खेलिए। आप आप ऐसे बीमार रह रहे हैं, हम लोग आपके स्वास्थ्य की चिंता कर रहे हैं, भगवान से प्रार्थना कर रहे हैं कि आप स्वस्थ हो जाइए। आपको जो आपके बेटे ने कैद में रखा था, ये पहले घर को संभाल लीजिए, आप राजनीति राजनीति बाद में खेलिएगा। दोनों बेटे के अंदर जो लड़ाई है, मनमुटाव है, परिवार के अंदर जो विघ्न बाधा आया हुआ है, उसके लिए कहीं अच्छा पूजा पाठ करा करके और उसको शांत करने का प्रयास करें। राजनीति राजनीति बहुत दिन खेले, चारा घोटाला भी उसमें किए, जेल भी गए, अब भी मन नहीं भरा है राजनीति राजनीति खेलने से। तो हमको तो बड़ा आश्चर्य हो रहा है कि आखिर किस मिट्टी के लोग हैं वो, बड़ा आश्चर्य हो रहा है। हम लोग तो उनका सम्मान करते हैं, बिहार के पॉलिटिक्स में बहुत लोग उनका सम्मान करता है, हम भी सम्मान करते हैं व्यक्तिगत रूप से। हमारी तो आदत है सभी राजनीतिक दल के लोगों का सम्मान करना, लेकिन अब उनका उम्र राजनीति राजनीति खेलने का नहीं है। वो तो तेजस्वी जी के दबाव में बिहार आए और उनके लाश पर तेजस्वी जी राजनीति करने का अंतिम प्रयास किए। हमको इस बात का दुख है कहीं ना कहीं।
तो ये थे हमारे साथ बिहार सरकार के मंत्री जीवेश कुमार, जिनका साफ तौर पे कहना है कि दोनों स्थानों पर एनडीए के ही प्रत्याशियों की जीत हासिल होगी। अब देखने वाली बात होगी कि जब दो नवंबर को परिणाम आते हैं तो बिहार विधानसभा में कौन से दल के नेता चुन के जाते हैं। बहरहाल आप बने रहे हमारे साथ। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्द से जल्द सब्सक्राइब कर ले। धन्यवाद।